जो बाइडन इस कदर फंस चुके हैं अपने ही देश के अंदर कि फिलिस्तीन के समर्थन में लगातार उनके अपने सरकारी घर यानी व्हाइट हाउस के बाहर लंबे वक्त से प्रदर्शनकारी धरना दे रहे हैं। आज एक एक तस्वीर आपको दिखाऊंगा कि किस तरह के हालात पैदा हो गए, क्योंकि अब तक प्रदर्शनकारी सिर्फ व्हाइट हाउस को घेरे हुए थे चारों तरफ से, और जब उसको घेर रखा था तो आराम से जो बाइडन आ जा रहे थे। लेकिन इन सब के बीच खबर है कि अब जो बाइडन के आने जाने का जो रास्ता है, यानी व्हाइट हाउस के अंदर आएंगे और जाएंगे और व्हाइट हाउस से बाहर आएंगे, तो उसी रास्ते को ब्लॉक कर दिया गया। और ये किसी और ने नहीं किया, ये फिलिस्तीनियों ने नहीं किया, बल्कि अमेरिकी नागरिकों ने किया है। इसी के साथ आज आपको एक खबर दिखाऊंगा कि जब एक फुटबॉल मैच के दौरान फिलिस्तीन के समर्थन में नारेबाजी हुई तो कैसे खुलकर इजराइल के लोगों ने गुंडागर्दी की है, यहूदियों ने गुंडागर्दी की है। आज मैं एक एक तस्वीर आपको दिखाने वाला हूं। नमस्कार, मैं हूं प्रांशुपाल गौतम और आप देख रहे हैं the kantap. मैं अपनी इस वीडियो की शुरुआत करूंगा दोस्तों, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी अपील आपसे करना चाहूंगा। जो स्क्रीन पर आप नंबर देख रहे हैं उस नंबर पर जितनी संभव मदद हो सके वो मदद कीजिएगा हमारी। आपका ये जो मदद है, आपकी जो ये मोहब्बत है, इसी से लगातार हमारा हौसला, हमारा जज्बा लगातार बना हुआ है और एक एक खबर चुन चुनकर फैक्ट के साथ आपके सामने परोस रहा है। सबसे पहले मैं दूसरी खबर को पहले बताऊंगा। दूसरी खबर का मतलब कि कैसे एक फुटबॉल का मैच चल रहा था, ये दो देशों के बीच मैच चल रहा था, वहां पर फिलिस्तीन के समर्थन में नारेबाजी होने लगी। जैसे ही फिलिस्तीन के समर्थन में नारेबाजी हुई दोस्तों, वहां पर कुछ इजरायली मौजूद थे, उन्होंने डंके की चोट पर सबके सामने मारपीट शुरू कर दी। पहले वीडियो देखिए। तो तोहरा जुडाइज्म नाम के ट्विटर हैंडल से इसे ट्वीट किया गया, बताया गया था कि एक फिलिस्तीनी कितने बेरहमी से इसे पीटा जा रहा, आप देख सकते हैं पहले तस्वीर में। वहां पर ऐसा नहीं कि लोग मौजूद नहीं, कुछ लोग रोकने की भी कोशिश करते हैं लेकिन ये रुकते नहीं है और उसे पीटते चला। लेकिन देखिए उसकी हिम्मत देखिए, जो फिलिस्तीन का समर्थन कर रहा था वो लगातार भिड़ता रहता, लेकिन चूंकि उनकी तादाद ज्यादा थी इजराइल के समर्थकों की, तो मारपीट में वो बुरी तरह से घायल हो गया। उसके बाद में बेहोश पड़ा भी मिला है। जो खबर है तोरा जुडाइज्म, उन्होंने इसे ट्वीट किया और क्या लिखा पढ़कर बता देता हूं। उसमें लिखा है, ग्रीक टीम ओलंपियाकासो और इजरायली टीम मेकाबी तेल अवीव के बीच फुटबॉल मैच से पहले फ्री फिलिस्तीन का नारा लगाने वाले एक व्यक्ति को इजरायली आतंकवादियों ने पीटा और गंभीर रूप से घायल कर दिया। ये इंग्लिश में लिखा, मैंने हिंदी में कन्वर्ट करके आपको बताया कि पूरा का पूरा फुटबॉल का मैच चल रहा था, तभी फ्री फिलिस्तीन का नारा लगाने वाले एक व्यक्ति को इजरायली आतंकवादियों ने पीटा और गंभीर रूप से घायल कर दिया। उनकी तलाश की जा रही है, तमाम चीजें। लेकिन अब मैं बता रहा हूं पहली खबर, वो जो मैंने आप दूसरे स्तर पर बता रहा हूं, व्हाइट हाउस। पहले इस वीडियो को देख लीजिए, वीडियो में आपको जबरदस्त तरीके से नारेबाजी और तमाम चीजें होती हुई दिखेंगी, नजर आई। देखिए,
Genocide! No! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Free, free, free Palestine! We want permanent ceasefire. When do we want it? Now. What do we want? Permanent ceasefire. Now! What do we want? Permanent ceasefire. Now!
और ये देखिए पीछे आपको व्हाइट हाउस नजर आ रहा होगा। freedomnews.tv ने इसे पूरी वीडियो शूट है, फिलहाल इसे ट्वीट किया बेगा जियोपॉलिटिक्स ने, लेकिन इसमें सीज फायर के नाम से बहुत बड़े बड़े बैनर्स ले रखे हैं, ईच चाइल्ड सबके नाम लिखे हुए हैं, उस पर बताया जा रहा है व्हाइट हाउस का है, रात के वक्त का आप देख सकते हैं। और ये जो सड़क है ना, इसी सड़क से फर्राटा बढ़ती हुई जो बाइडन की गाड़ियां, यानी अमेरिका के राष्ट्रपति की गाड़ियां व्हाइट हाउस के अंदर जाती हैं, जो आप अभी तस्वीर देख रहे हैं। वहां पर देखें बहुत भारी तादाद में प्रदर्शनकारी पहुंच चुके हैं। अगर आपको लगता है नहीं बीच बीच में हो रहा है, नहीं, आपको बता दूं कि लगातार वहां पर व्हाइट हाउस को घेर रखा है। ये पहली दफा है कि इस बार इन्होंने उस रास्ते को रोक दिया जहां से फ्लीट निकलती है, जहां से जो बाइडन आते जाते हैं गाड़ी से। यानी कि जो बाइडन अगर अंदर हैं तो अंदर ही रहेंगे और बाहर है तो बाहर है। और देखिए लगातार इनकी तादाद बढ़ती जा रही है। इस वीडियो में दिखाया गया है लोग ना केवल सड़कों में बैठे, लेकिन जैसे ही उन तक खबर पहुंची उसके बाद भारी तादाद में लोग पूरे इलाके के आने लगे, जुड़ते लगे, जुटते लगे। मेगा जियो पॉलिटिक्स ने जो ट्वीट किया, लिखा कि breaking pro Palestine protesters are blocking President Biden's motorcade ahead of the State of the Union address. उन्होंने बताया कि उन्होंने इनके रास्ते को रोक दिया है। ये देखिए पूरी तरह से रोक रखा है, जाने नहीं दिया जा रहा है, रोका गया है। पुलिस वाले भी वहां मौजूद हैं, लेकिन अपने लोगों को पीट नहीं सकते क्योंकि हालात इस समय जो चल रहे हैं ना दोस्तों, वो जो बाइडन के खिलाफ तब से हो गए जब से उन्होंने इसराइल का समर्थन करना शुरू किया। वैसे तो बहुत सारी नीतियां हैं अमेरिका के अंदर जिसको लेकर नाराजगी है, लेकिन इससे इतर एक बात और है कि जो बाइडन इसराइल वाले मसले से ज्यादा घिर गए। अब तक ये नाराजगी स्थानीय स्तर की होती है ना कि अपने अपने देश की अपनी अपनी परेशानियां, जैसे हमारे देश में हमारी सरकार से अलग हमारे मुद्दे उठेंगे, आप चले जाएं चले जाए चीन, आप चले जाए रूस, तो सब अलग अलग देशों के अलग अलग मुद्दे होते हैं कि ये ऐसे अमेरिका के अलग अलग मुद्दे हैं, उनके नागरिकों के अलग अलग मुद्दे अपनी सरकार को लेकर जो जो बाइडन के आने के बाद पूरे भी नहीं हुए हैं और परेशान चल रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच उन्होंने देखा कि इन सब मुद्दों से बड़ा मुद्दा तो ये है कि हम अगर अपने देश से बाहर जाते हैं, यानी अमेरिकी अपने देश से बाहर जाते हैं, तो उनको अब घृणा की दृष्टि से देखा जाता है। वजह यह है कि इजरायलियों में और उनमें, यानी अमेरिकियों में और यहूदियों में फर्क नहीं छोड़ा जा रहा। कहा जा रहा है यहूदी अगर फिलिस्तीन के अंदर कुछ कर रहे हैं तो उनका साथ देकर, उनको मौत का सामान परोसकर, यानी कि बम गोला बारूद मिसाइल देकर, उनका सपोर्ट करके, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर सपोर्ट करके आप भी नरसंहार का काम कर रहे हैं। और इसी बात को लेकर अमेरिकियों में नाराजगी है। अब तक क्या था, एक जगह और मैंने मेरी सहयोगी जयंती जाने आपको खबर दिखाई थी, जब बोल रहे थे जो बाइडन तो वहां पर प्रदर्शनकारी पहुंच गए थे, उन्होंने जो बाइडन को बोलने नहीं दिया था। दरअसल क्या ना, अमेरिकी राष्ट्रपति के आगे पीछे पुलिस का सुरक्षा घेरा बहुत जबरदस्त होता है, इसलिए कोई पहुंच नहीं पा रहा है। लेकिन उनके अधिकारियों को खदेड़ा जा रहा है। जैसा मैंने थोड़े दिन पहले दिखाया, फिल्म देखने गई थी उनकी एक अधिकारी न्यूयॉर्क के अंदर, वहां पर पहुंच गए प्रोटेस्टर्स, उन्होंने पहचान लिया और उसके बाद इतने सवाल दागे, इतने सवाल दागे, वो फिल्म छोड़कर भागना पड़ा। अब देखिए अमेरिका के राष्ट्रपति का ये पूरा सोचिए, सबसे ताकतवर देश बताता अपने आप को अमेरिका, और उस सबसे ताकतवर देश के सबसे बड़े पद पर बैठा हुआ व्यक्ति यानी कि राष्ट्रपति, उसके घर को घेर लिया जाता है प्रोटेस्टर्स की तरफ से, प्रदर्शनकारी घेर लेते हैं। हर तरफ देखिए चीख पुकार वाला मतलब माहौल बना हुआ, हंगामा हो रहा है, नारेबाजी हो रही है, ये तमाम चीजें हो रही हैं। और ये कब से और ज्यादा तेज हुआ मैं आपको बता दूं। आपको याद होगा मैंने ही खबर दिखाई थी कि अमेरिका का सैनिक था जो अपने आप को आत्मदाह कर लेता, अपनी जान दे देता है, खुद को आग लगा के आत्मदाह कर लेता है। और ये सब काम किया था उसने इजराइल का जो एम्बेसी यानी दूतावास है अमेरिका के अंदर, वहां पर उसके सामने किया था और कहा था कि अब हम और नरसंहार नहीं कर पाएंगे, इस पाप में हम भागीदार नहीं बन पाएंगे, इस तरह का चिल्लाया था और उसके बाद उसने जान दे दी थी। इसको लेकर खासी नाराजगी थी। उसके बाद कई और दो लोग उतरे अमेरिका की सड़कों पर, अपनी अपनी वर्दियां जला दी, तमाम चीजें हुई। अब ये चीज लगातार बढ़ती जा रही है अमेरिका के अंदर। सोचिए, जिस व्हाइट हाउस के आसपास से गुजरने में भी लोगों को 10 बार सोचना पड़ता था, वहां अब लोग डेरा जमा कर बैठे हुए हैं। जो बाइडन इसलिए खामोश बैठे हुए हैं, उन्हें डर है इस बात का कि जो नीति उन्होंने इजराइल और फिलिस्तीन के लिए अपनाई है वो दुनिया को संबोधित बाद में करेंगे, उनके अपने ही देश में उनके खिलाफ आवाज उठने लगी है। हाल ही में आपने मैंने खबर बताई थी, ब्रिटेन के अंदर उपचुनाव हुआ, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक पूरी तरह से भड़क गए क्योंकि जो फिलिस्तीन के समर्थक हैं लगातार इजराइल का विरोध करते रहे और फिलिस्तीन का समर्थन करते रहे, वो जीत जाते हैं चुनाव और इसी से बौखला जाते हैं ऋषि सुनक। वो समझ गए कि जो काम उन्होंने इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में किया है ना, उससे उनका सत्ता परिवर्तन, उनकी गद्दी छिनना तय है।
अब यही काम जो बाइडन के साथ होने जा रहा है, क्योंकि लगातार डोनाल्ड ट्रंप फिलिस्तीन के बारे में बात कर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप फिलिस्तीन के बारे में बात कर रहे हैं, लगातार ये बात हो रही है। और हाल ही में जो चीजें होने वाली हैं चुनाव में उसका असर पता लग जाएगा। लेकिन फिलहाल प्रोटेस्टर्स ने एक देश से दूसरे देश और दूसरे से तीसरे देश में बुरी तरीके से घेर रखा है अपने अपने राष्ट्रीय अध्यक्षों को। खबर यह है कि इजराइल पूरी तरह से पहले तो अकेला पड़ा हुआ था ही था, अब और ज्यादा उसकी हालत खराब होने वाली है। नमस्कार।